सो फ्रेंड्स, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन पे क्लिक करके ऑल पे क्लिक कर दीजिए।
हाय एवरीवन, स्वागत है आप सभी का Stay Magical Hindi पे। अगर आप मेरे चैनल को पहली बार देख रहे हैं तो मेरा नाम है वैशाली और मैं एक साइकिक रीडर, एस्ट्रोलॉजर और न्यूमोलॉजिस्ट हूँ। और फ्रेंड्स, सेल्फ लव का सेकंड बैच स्टार्ट हो गया है। 8 दिन का कोर्स है जो व्हाट्सएप पे होगा। इसके साथ फ्री हीलिंग सेशन है और ये भी सिखाया जाएगा कि खुद की हीलिंग कैसे करते हैं। बहुत ही रीजनेबल चार्जेस पे है, तो अगर आप ज्वाइन करना चाहते हैं तो कर सकते हैं मुझे मेरे व्हाट्सएप पे मैसेज करके, और आप अपनी पर्सनल रीडिंग भी करा सकते हैं। तो ये एक pick a card reading है आपके पर्सन के लिए कि आपके जो भी पर्सन है, जिस भी पर्सन के बारे में आप सोच रहे हो कि वो पर्सन आपके लिए क्या फील करते हैं। तो यहाँ पे एज यूजुअल हमारे पास 3 पाइल है और आपके लिए ईजी करने के लिए मैंने इन पे ये लगा दिए हैं ग्लिटर वाले, सो that आपको बहुत ईजिली पता चल जाए कि आपको कौन सा चूज़ करना है, कौन सा नहीं चूज़ करना है। तो जिस भी आपके कार्ड पे आपकी सबसे पहले नज़र जाती है वो कार्ड आप देख सकते हैं अपने लिए। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टाइम स्टैम्प गिवन है जहाँ से आप अपनी रीडिंग स्टार्ट कर सकते हैं। पूरी वीडियो देखने की ज़रूरत आपको बिल्कुल नहीं है। और अगर आप pick a card रीडिंग्स या डेली टैरो रीडिंग्स देखना चाहते हैं तो आप मुझे मेरे इंस्टाग्राम अकाउंट पे फॉलो कर सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, फिर अब शुरू करते हैं। हाय पाइल नंबर 1। तो चलिए फ्रेंड्स देखते हैं कि आपकी पर्सन की करंट फीलिंग्स क्या है आपको लेके। और फ्रेंड्स, ये एक जनरल रीडिंग है, अगर आपसे मैच नहीं करती है तो आप ऊपर व्हाट्सएप नंबर पे मैसेज करके पर्सनल पेड रीडिंग करा सकते हैं। और सेल्फ लव का कोर्स जो 10 अगस्त से स्टार्ट होने वाला है, इसमें फ्री हीलिंग जो है इंक्लूडेड है, आप वो ज्वाइन कर सकते हैं व्हाट्सएप पे मैसेज करके। Okay, please universe pile number 1 के लिए बताइए इनके जो भी पर्सन है जिनके बारे में भी ये पूछ रहे हैं, प्लीज़ यूनिवर्स वो पर्सन इनके लिए करंटली क्या फील करते हैं। ओके, बहुत सारे कार्ड्स गिर रहे हैं तो मैं ये यहाँ से उठा रही हूँ। 2 रिवर्स में आए और आपको लगता है कि मैं रिवर्स में कार्ड ज़्यादा निकालती हूँ, तो ये देखिए अभी अभी मैंने आपके सामने ये पलट दिया है, चेंज कर दिया है। प्लीज़ यूनिवर्स पाइल नंबर 1 के जो पर्सन है उनके लिए क्या फील करते हैं, क्या करंट फीलिंग्स है उनकी, उनको लेके। यहाँ है प्रिंसेस ऑफ कप्स, उसके बाद हमारे पास यहाँ पे आया है चैरियट, 2 ऑफ सॉर्ड्स और फिर है हमारे पास यहाँ पे जस्टिस। ओके, 2 मेजर आर्कानास आए हैं। तो फ्रेंड्स, इस कनेक्शन में मुझे बहुत स्ट्रांगली लगता है कुछ लोगों के मुझे एक्स पार्टनर लगते हैं, आपके एक्स पार्टनर हो सकते हैं। कुछ लोगों का मुझे लगता है आपके हस्बैंड और वाइफ भी हो सकते हैं जिस पर्सन के बारे में आप पूछ रहे हो। हो सकता है आप दोनों की काफ़ी टाइम से बात नहीं हो रही है, कम्युनिकेशन नहीं हो रही है इस कनेक्शन में। आप जो इस कनेक्शन में चीज़ों को बैलेंस करना चाहते हो, ठीक करना चाहते हो, आगे बढ़ना चाहते हो। Let's see ये पर्सन की करंट फीलिंग्स क्या है आपके लिए। प्लीज़ यूनिवर्स ये पर्सन इनके लिए करंटली क्या फील करते हैं।
Queen of wands, wow अच्छा कार्ड आया है। Page of swords in reverse, जितने भी पेज के कार्ड है सारे ही रिवर्स में आए हैं। एंड सेवन ऑफ वॉन्ड्स। तो फ्रेंड्स आपके जो पर्सन हैं उनको आप काफ़ी ज़्यादा पसंद हो, they really like you. जैसे भी आप दिखते हो इस पर्सन को वो अच्छे लगते हो आप, इनको लगता है आप काफ़ी कॉन्फिडेंट पर्सन हो। और at the same time but again यहाँ पे कुछ एनर्जी है, थोड़ी सी मैं नेगेटिव तो नहीं कहूँगी, मैं ये कहूँगी कि पास्ट की कुछ एनर्जी है जिस वजह से रिलेशनशिप में प्रॉब्लम्स है। अगर आप इस पर्सन के साथ रिलेशनशिप में हो, अगर आपका इस पर्सन के ऊपर क्रश है, इस पर्सन को आप पसंद करते हो, तो ये पर्सन आपको लाइक तो करते हैं जैसे भी आप दिखते हो, आपकी अपीयरेंस इनको पसंद है। अभी आपको ऐसे जितना ज़्यादा नेचर वाइज नहीं जानते तो आपकी अपीयरेंस इस पर्सन को ज़्यादा पसंद है। और अभी ये अपनी पास्ट की कुछ चीज़ों में डूबे हुए हैं, कुछ चीज़ों में फंसे हुए हैं। ओके, सो हमारे पास है टू ऑफ कप्स रिवर्स में। जैसे कि मैंने आपको कहा था कि ये पर्सन आपको लाइक करते हैं, ऊपर से पसंद करते हैं, बट अभी बहुत ज़्यादा डीप लव कनेक्शन नहीं है। अगर ये जो पर्सन है आपके ये हस्बैंड है, वाइफ है या फिर आपके एक्स पार्टनर है, तो ये आपके लिए एक तरीके का मैसेज है कि अगर आप सोच रहे हैं कि एक बहुत डीपली लव करते हैं ये पर्सन, तो अभी वो ऐसा नहीं है। थोड़ा सा मुझे ये भी लगता है कि पर्सन अभी अपने थोड़ा सा काम पे ज़्यादा ध्यान दे रहे हैं। हो सकता है इस पर्सन की लाइफ में कोई केस चल रहा हो या कुछ प्रॉब्लम चल रही हो, या हो सकता है बिज़नेस को या करियर को लेके कुछ लोग शायद आप में से आपके जो पर्सन है उनको जॉब नहीं मिल रही है, जॉब का कुछ प्रॉब्लम चल रहा है। कहीं ना कहीं अपनी लाइफ में वो चीज़ों को सॉर्ट आउट करने की कोशिश कर रहे हैं, ठीक करने की कोशिश कर रहे हैं, और इस वजह से वो आपसे थोड़ा सा दूर भी जा रहे हैं, अपने आप को डिफेंड करने की, बचाने की कोशिश कर रहे हैं, क्योंकि इस पर्सन को लगता है कि अभी जो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं वो थोड़ा सा ये वाली चीज़ें हैं, ये काम ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आपको ऐसा नहीं है कि ये लाइक नहीं करते, देखो लाइकिंग मुझे यहाँ पे दिख रही है, I don't know why, but cards बेशक आपको नेगेटिव लग रहे हो, बट मुझे ऐसा लगता है कि ये पर्सन आपको पसंद करते हैं, but at the same time ये पर्सन थोड़े से शक्की मिजाज के हैं, बहुत ज़्यादा शक करते हैं, ट्रस्ट इश्यूज़ है इस पर्सन को, पास्ट से पूरी तरीके से बाहर नहीं निकले। अगर ये आपके एक्स पार्टनर है तो अभी पास्ट में जो आपके जो कुछ भी हुआ है इस पर्सन के साथ, नेगेटिव हो पॉजिटिव हो, तो ये पर्सन जो है अभी उन सारी चीज़ों को भुला नहीं पाए हैं, उन सारी चीज़ों से बाहर नहीं निकल पाए हैं। Let me pull few more cards. Pile number 1 के लिए यूनिवर्स प्लीज़ हमें बताइए। यहाँ पे है सेवन ऑफ पेंटिकल्स रिवर्स में और आया है फोर ऑफ स्वॉर्ड्स। अगेन ये जो पर्सन है बहुत स्ट्रांगली दिखता है, अभी आपसे दूर है, अभी ये पर्सन जो है रेस्ट करना चाह रहे हैं, चीज़ों के बारे में सोचना चाह रहे हैं। पर्सन थोड़े से परेशान है, मेंटली स्ट्रेस्ड है ये पर्सन। हो सकता है पूरे पूरे दिन कुछ काम भी ना करते हो लेकिन आपसे बात भी ना करते हो, ऐसा भी पॉसिबिलिटी है इस पर्सन के साथ, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा मेंटली थके हुए महसूस कर रहे हैं अपनी लाइफ में। और आपके लिए अभी जो है ये बहुत ज़्यादा कुछ इन्वेस्ट नहीं करना चाहते हैं इस कनेक्शन के अंदर। उनको लगता है कि लाइफ में इतना स्ट्रेस है कि पहले मैं उन सारी चीज़ों को देख लूँ, आपके बारे में मैं बाद में सोचूंगा। इस तरीके के इस पर्सन का जो है मुझे एक स्ट्रॉन्ग मैसेज आ रहा है आप लोगों के लिए।
और हो सकता है कि आप इस पर्सन से काफ़ी उम्मीद लगा के बैठे हो, जो मुझे कार्ड्स में दिखाई दे रहा है। आपको बहुत उम्मीद है इस पर्सन से कि वो आपकी वैल्यू को समझे, या एक ना एक दिन वो पर्सन आपको समझे, अंडरस्टैंड करे कि आप सच में उनको पसंद करते हो या सच में कुछ स्ट्रॉन्ग रिलेशनशिप चाहते हो और आपने हमेशा उनके बारे में अच्छा सोचा है। बट अभी ये पर्सन जो है ना, अगर आप सोच रहे हो कि आपको ये मिस कर रहे हैं या इन सब चीज़ों के बारे में सोच रहे हैं, तो ऐसा नहीं है। ये वैसे आपको लाइक करते हैं, कोई आपके बारे में अगर इनसे पूछेगा तो ये कभी बुराई नहीं करेंगे आपकी। लेकिन अगर कोई अभी पूछेगा कि भाई अभी आपके साथ ये क्या चाहते हैं, तो इनका यही होगा कि अभी तो मैं अपने बारे में सोचना चाहती हूँ या अपने बारे में सोचना चाहती हूँ, अपनी चीज़ों पे ध्यान देना चाहता हूँ, क्योंकि लाइफ में इतने स्ट्रेस चल रहे हैं, पहले वो ख़त्म हो जाए उसके बाद मैं इस कनेक्शन के बारे में सोचूंगा या सोचूंगी। ओके फ्रेंड्स, तो एक हमने यहाँ पे एडवाइस कार्ड निकाला था, तो मैं वो कार्ड जो है आप लोगों के लिए रीड कर देती हूँ, because ये आया था तो इम्पॉर्टेंट है और ये न्यू कार्ड्स है, तो मैं ये अपने क्या कहते हैं उससे रीड करूँगी, इसकी जो गाइड बुक है। I am really sorry for that. Okay, so ये जो कार्ड है ये बात करता है ट्रांसफॉर्मेशन की। एंड फ्रेंड्स यहाँ पे अभी 555 मैंने देखा है, तो डेफिनेटली आपकी लाइफ में कुछ पावरफुल चेंज आ रहा है। Don't feel fear in this transition. ये जो भी आपकी लाइफ में चेंज आ रहा है, एकदम से बदलाव आ रहा है, आपको लग रहा होगा कि चीज़ें मेरे हिसाब से क्यों नहीं हो रही है, जैसे मैंने चाहा था वैसे क्यों कुछ नहीं हो पा रहा है, तो यूनिवर्स जो है वो आपको कहना चाहती है कि इससे डरिए मत, ये आपके लिए गिफ्ट है जो बहुत बड़ी आपकी लाइफ में चेंजेस लेके आएगा। और यहाँ पे लिखा है ये जो चेंज है ना, ये आपके लिए पीस भी लेके आएगा, आपके जीवन में शांति भी लेके आएगा। Because मुझे लगता है कहीं ना कहीं ये जो पर्सन है ना, अगर ये पर्सन आपकी क्रश है तो बड़ा स्ट्रॉन्ग मुझे लगता है कि आपको ये किसी पुराने पर्सन की याद दिलाते हैं। प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन बॉक्स के थ्रू ज़रूर बताइएगा, बहुत स्ट्रॉन्ग मुझे ये चीज़ आ रही है। और अभी भी ये पर्सन आपको उस पर्सन की याद दिलाते हैं ना, तो कहीं ना कहीं आप उस पुराने पर्सन को याद करके उनसे हील हो रहे हो, क्योंकि अभी भी बहुत सारी आपके दिल में चीज़ें जो हैं वो रह गई हैं। अगर ये आपके एक्स हैं तो मुझे ऐसा लगता है कि अब आपको रियलाइज़ होगा कि इस रिलेशनशिप में चीज़ें क्यों चली नहीं और क्या चीज़ें जो थी वो गलत थी या क्या चीज़ें थी वो ख़राब थी। एक आपको ना अलग ही पर्सपेक्टिव दिखाई देगा इस कनेक्शन का। आप इस कनेक्शन को एक अलग तरीके से ही देखोगे, एक अलग ही दिशा में आप चले जाओगे इस कनेक्शन को देखने के लिए। तो एक तरीके से ये आपके लिए एक एडवाइस है कि चीज़ें जैसी चल रही हैं उन पे बहुत ज़्यादा कंट्रोल करने की कोशिश मत करो। अगर ये पर्सन आपकी लाइफ में रहते हैं तो ठीक है, अगर नहीं रहते हैं तो ज़ोर ज़बरदस्ती करके इस पर्सन को अपनी लाइफ में रखने की कोशिश मत करो, क्योंकि ये जो कनेक्शन है आपका इस पर्सन के साथ और अभी जो टाइम चल रहा है आपका, एक दो महीने मुझे स्ट्रांगली दिख रहे हैं, 28 दिन पता नहीं क्यों मुझे एकदम से आया है, तो 28 डेज़ का कुछ हो सकता है साइकिल आपका, कि ये पर्सन आपको कुछ इंपॉर्टेंट लेसन दे रहे हैं। तो बहुत ज़्यादा इस पर्सन से उम्मीद या एक्सपेक्टेशन मत रखो या स्ट्रेस मत लो। ये समझो कि ये पर्सन आपको जीवन में कुछ सिखाने आए हैं, रहेंगे तो ठीक है, नहीं रहेंगे तो चले जाएंगे। I know कहना आसान है, करना मुश्किल है, but this is what I see over here. यही चीज़ मुझे यहाँ पे स्ट्रांगली दिखाई दे रही है फ्रेंड्स। अगर आप और डिटेल में जानना चाहते हैं कि इस पर्सन के साथ आपका फ्यूचर क्या है या आगे क्या होगा, क्या इंटेंशंस हैं इनकी, तो आप मुझे मेरे व्हाट्सएप नंबर पे मैसेज करके पर्सनल रीडिंग करा सकते हैं फ्रेंड्स। और मेरे चैनल को लाइक करना, वीडियो को सब्सक्राइब करना, सॉरी वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलेगा। एंड प्लीज़ फ्रेंड्स मुझे कमेंट सेक्शन बॉक्स के थ्रू ज़रूर बताइएगा अगर ये आपसे मैच करती हो तो। Thank you so much, have a nice day. Hello pile number 2, तो चलिए देखते हैं कि आपकी पर्सन की करंट फीलिंग्स क्या है आपको लेके। और फ्रेंड्स ये एक जनरल रीडिंग है, अगर आपसे मैच नहीं करते हैं तो आप व्हाट्सएप नंबर पे मैसेज करके पर्सनल रीडिंग भी करा सकते हैं, किसी और पर्सन की भी रीडिंग्स देख सकते हैं। आप सेल्फ लव का 8 दिन का कोर्स ज्वाइन करना चाहते हैं जिसमें फ्री हीलिंग इंक्लूडेड है, उसके लिए भी आप मुझे व्हाट्सएप पे मैसेज कर सकते हैं। 10 अगस्त से इसका बैच जो है वो शुरू हो जाएगा। प्लीज़ यूनिवर्स पाइल नंबर 2 के बारे में बताइए, इनकी पर्सन जो है क्या फील करते हैं, करंट फीलिंग्स क्या है इनकी पर्सन की इनको लेके। यहाँ पे हमारे पास है हाई प्रीस्ट, उसके बाद हमारे पास आया है 10 of swords, then we have 2 of pentacles. ये एडवाइस कार्ड है, ये हम सबसे बाद में पढ़ेंगे। कुछ लोगों के लिए मुझे लगता है आपका 3 साल तक पुराना रिश्ता है, कुछ लोगों के लिए या आपके चाइल्डहुड फ्रेंड्स या स्कूल फ्रेंड भी हो सकते हैं, बहुत टाइम से आप इस पर्सन को जानते हैं, 5-6 साल भी आ रहा है आप इस पर्सन को जानते हैं। स्ट्रॉन्ग सोलमेट कनेक्शन भी हो सकता है कुछ लोगों का ये। Ace of swords, 9 of swords, okay. इनकी करंट फीलिंग्स क्या है इनकी पर्सन की इनको लेके यूनिवर्स। डेथ कार्ड रिवर्स में आया है फ्रेंड्स, 2 ऑफ सॉर्ड्स का कार्ड आया है, काफ़ी सारे सॉर्ड्स के कार्ड हैं यहाँ पे। We have the ace of pentacles over here. ये जो पर्सन है हो सकता है इस रिलेशनशिप की वजह से या आपके कनेक्शन की वजह से थोड़ा सा स्ट्रेस चल रहे हैं, लेकिन एट the same time ये पर्सन हो सकता है आपके साथ इस पर्सन का कुछ, सॉरी फ्रेंड्स किसी के घर काम चल रहा है, बहुत नॉइज़ हो रही है। Okay, so I was saying कि ये पर्सन जो है वो आपके साथ बेशक स्ट्रेस चल रहा है इस पर्सन की का आपके साथ कुछ थोड़ा बहुत हो सकता है आप लोग अभी कम्युनिकेशन में नहीं है, थोड़ी सी रीडिंग स्पेसिफिक है, बहुत सारे लोगों से मैच नहीं करेगी ये, कुछ ही लोगों से करेगी, but at the same time ये जो पर्सन है आपको कुछ स्टेबल देना चाहते हैं। हो सकता है कि आप लोग एक दूसरे को काफ़ी टाइम से जानते हैं, या ये भी हो सकता है आपको ये पर्सन अरेंज मैरिज के थ्रू मिले हैं और ये पर्सन आपके साथ कुछ स्टेबल रिलेशनशिप चाहते हैं, या तो फैमिली वालों ने सेट कराया है, या ये भी हो सकता है कि फैमिली की किसी दिक्कत की वजह से, कास्ट या कल्चर की वजह से इस पर्सन को इस कनेक्शन में प्रॉब्लम दिख रही है, या ये कंफ्यूज हो रहे हैं कि क्या करें और क्या नहीं करें। उसके बाद हमारे पास यहाँ पे कार्ड है 2 ऑफ कप्स। तो डेफिनेटली ये जो पर्सन है ये आपको पसंद करते हैं, आपको लाइक करते हैं काफ़ी ज़्यादा। साथ ही साथ यहाँ पे कार्ड है किंग ऑफ सॉर्ड्स, लेकिन हो सकता है ये पर्सन अभी आपसे बात नहीं कर रहे हैं या इस कनेक्शन के बारे में बहुत ज़्यादा दिमाग से सोच रहे हैं, दिल से नहीं सोच रहे हैं। ऐसा नहीं है कि प्यार नहीं करते, लेकिन दिमाग से ज़्यादा सोच रहे हैं। हो सकता है कि आप दोनों की फैमिली में कुछ बातचीत हुई हो और चीज़ें जो है वो अच्छी तरीके से बनी ना हो, या जैसे आप लोगों ने सोचा था उस हिसाब से चीज़ें जो है वो हुई नहीं। और ये जो पर्सन है बहुत स्ट्रेस चल रहे हैं इस कनेक्शन को लेके। इन्होंने हो सकता है कुछ ऐसा डिसीजन लिया है जो प्रैक्टिकली आप दोनों के लिए ठीक है, लेकिन इमोशनली आप दोनों ही बहुत परेशान चल रहे हैं।
ये पर्सन रात को सो नहीं पा रहे हैं, बहुत स्ट्रेस्ड आउट हैं ये पर्सन। हो सकता है इस पर्सन के घर में कोई एक्सपायर हो गया है या किसी की तबीयत बहुत ही एक्सट्रीम लेवल पे ख़राब चल रही है, या आपके घर में ये चीज़ हो सकती है। कुछ बहुत बड़ी परेशानी सी मुझे यहाँ पे दिख रही है, इस वजह से पर्सन जो है इस कनेक्शन को इग्नोर करना चाह रहे हैं, जबकि ये पर्सन आपसे लव करते हैं, ये पर्सन आपको पसंद करते हैं, बट फिर भी उस वजह से पर्सन जो है, देखते हैं और क्या बताना चाहते हैं कार्ड्स। प्लीज़ यूनिवर्स बताइए पाइल नंबर 2 के लिए इनके पर्सन इनके लिए क्या फील करते हैं। 9 ऑफ कप्स, वाओ, ये पर्सन जो है इमोशनली बहुत खुश है आपके साथ। इमोशनली इस कनेक्शन में इस पर्सन को बहुत अच्छा लगता है, बहुत अच्छा महसूस होता है। हो सकता है कि आप दोनों काफ़ी टाइम से एक दूसरे को जानते हो, एक लव मैरिज या लव मैरिज मैंने बोला है, तो हो सकता है लव मैरिज का कुछ ना कुछ इंपॉर्टेंस होगा आपकी लाइफ में। और ये जो कार्ड है यहाँ पे बहुत स्ट्रांगली बात करता है कि ये आपको इमोशनली बहुत पसंद करते हैं, बहुत खुश हैं आपके साथ, लेकिन हाँ कुछ ऐसी चीज़ें हैं, मुझे कुछ फैमिली का बहुत इंपॉर्टेंट दिख रहा है यहाँ पे, फैमिली की वजह से कुछ प्रॉब्लम्स चल रही हैं यहाँ पे, जिस वजह से चीज़ें जो है वो बन नहीं पा रही हैं कनेक्शन के अंदर। यहाँ पे कार्ड है हमारे पास 6 ऑफ पेंटिकल, सन कार्ड रिवर्स में आया है और 5 ऑफ पेंटिकल रिवर्स में आया है। हो सकता है इस पर्सन ने या आपने कुछ ऐसी गलती करी है जिस वजह से कनेक्शन ख़राब हो गया हो, या तो इस पर्सन ने आपको पास्ट में चीट किया है या आपने कुछ ऐसा किया है, या फिर कुछ ऐसी बातचीत हो गई है दोनों की फैमिलीज़ के बीच में, या ऐसे कुछ शब्द बोल दिए हैं, एक दूसरे को वर्ड्स बोल दिए हैं, जिस वजह से चीज़ें जो हैं बहुत अपसेट सी हो गई हैं। दोनों ही आप बहुत सैड हैं, दोनों ही परेशान हैं और बहुत दिख रहा है मुझे कि पर्सन परेशान है, बट शायद आपसे बात नहीं कर रहे, आपको बहुत ज़्यादा बता नहीं रहे हैं ये person. 7 of swords again बहुत स्ट्रॉन्ग third party situation का कार्ड है ये, और ये कार्ड जो है इस बारे में भी बात करता है कि हो सकता है कि फैमिली का कोई पर्सन है जिसकी वजह से कनेक्शन में प्रॉब्लम आ रही है। बाहर से ईगल की बहुत ज़्यादा आवाज़ आ रही है, तो अगेन मेरा थोड़ा सा ध्यान वहाँ पे चला गया है, बट येस because मुझे लगा था कि कुछ किसी तरीके का मैसेज है तो मैसेज हो सकता है, वो मैं अभी बाद में देखूँगी यहाँ पे कार्ड्स में। बट अभी ये जो कार्ड है वो बहुत स्ट्रांगली बात करता है कि इस कनेक्शन में या तो किसी ने झूठ बोला है या आपने बोला है या इस पर्सन ने बोला है, जिस वजह से अच्छी खासी चीज़ें जो थी ना रिलेशनशिप में, कनेक्शन में, वो हो गई हैं ख़राब। और कहीं ना कहीं ये ऐसी फीलिंग है कि अब क्या करें, अब क्या होगा। सोर्ड्स की इतनी एनर्जी है कि ओवर थिंकिंग चल रही है कनेक्शन में, स्ट्रेस चल रहा है, समझ में नहीं आ रहा है चीज़ें कहाँ किस दिशा में जा रही हैं। सब कुछ अच्छा था, सब कुछ बढ़िया था, लेकिन अल्टीमेटली जो है चीज़ें ख़राब हो गई हैं। तो फ्रेंड्स अब देखते हैं एडवाइस कार्ड कि यूनिवर्स आपको एडवाइस क्या देना चाहती हैं। तो यहाँ पे कार्ड है हनुमान का, तो मैं ये आपको गाइड में से रीड करके बताऊंगी फ्रेंड्स।
ये कार्ड जो है फ्रेंड्स बहुत स्ट्रांगली बताता है कि आप हमेशा अपने दिमाग में जो आपके थॉट्स चल रहे हैं ना, जो मैंने आपको कहा था ये सॉर्ट्स के कार्ड्स आए हैं, ट्रस्ट में देखिए आपके सामने कार्ड्स निकाले और मैच कितना करता है। इस कार्ड का मतलब ये होता है कि हमारे दिमाग में जो भी थॉट्स चल रहे हैं उनके हम स्लेव ना बने, उनके दासी ना बने कि सिर्फ उनकी कहने पे हम चले, कि दिमाग में कुछ भी नेगेटिव थॉट आ रहा है आप वही सोचते जा रहे हैं कि शायद यही सच्चाई है, यही सच है, लेकिन जो अल्टीमेटली दिख रहा है आप उस पर बिलीव नहीं कर रहे हैं। तो ये जो कार्ड है वो बात करता है कि दिमाग में थॉट सबके आते हैं, ऐसा नहीं है कि आपको लगता है कि आपके दिमाग में ही विचार चलते रहते हैं और इसलिए आप इतना ज़्यादा सोचते हैं। सबके दिमाग में विचार चलते रहते हैं। बात सारी तब ख़राब होती है जब आप उन विचारों को अपने दिमाग में रोक लोगे। एक जगह रोक लिया मतलब कि आपने वहाँ ओवर थिंकिंग स्टार्ट कर दी और अब चीज़ें हो जाएंगी ख़राब। कभी भी दिमाग में नेगेटिव थॉट आता है तो हमेशा उसको यही बोल के एक साइड कर देना चाहिए कि ये सच नहीं है, ये दिमाग में ऐसे ही चलते रहते हैं और उनको कभी एक्सेप्ट नहीं करना चाहिए। ये कार्ड उसी बारे में ही बात करता है कि आप एक यूनिवर्स का पार्ट हो, आप सिर्फ एक बॉडी नहीं हो, अपने ईगो में मत रहो, बाहर निकल के देखो तो चीज़ें आपको बहुत अलग तरीके से नज़र आएंगी। सो I hope friends ये रीडिंग आपको कहीं ना कहीं हेल्प करेगी आपकी लाइफ में। आप कुछ डिटेल रीडिंग कराना चाहते हैं कि ये जो पर्सन है, I don't know सारा शोर आज ही क्यों हो रहा है, तो अगर आप कुछ डिटेल रीडिंग कराना चाहते हैं फ्रेंड्स कि ये पर्सन और आपका क्या फ्यूचर है, क्या इंटेंशन है इस पर्सन की, तो आप मुझे मेरे व्हाट्सएप नंबर पे मैसेज करके करा सकते हैं। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना और वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। Thank you so much. Hello pile number 3, तो चलिए देखते हैं कि आपकी पर्सन की करंट फीलिंग्स क्या है आपको लेके फ्रेंड्स। और ये एक जनरल रीडिंग है, ये एडवाइस कार्ड है, ये हम सबसे एंड में देखेंगे। अगर ये रीडिंग आप लोगों से मैच नहीं करती है तो आप कोई और पाइल चूज़ कर सकते हैं, किसी और पर्सन की वीडियो देख सकते हैं, या ऊपर मेरा व्हाट्सएप नंबर गिवन है, आप पर्सनल पेड रीडिंग भी करा सकते हैं। आप सेल्फ लव का 8 दिन का कोर्स ज्वाइन करना चाहते हैं जिसके साथ हीलिंग फ्री है, तो आप वो मुझे मेरे व्हाट्सएप नंबर पर मैसेज करके करवा सकते हैं। प्लीज़ यूनिवर्स पाइल नंबर 3 के लिए बताइए इनके जो पर्सन है उनकी करंट फीलिंग्स क्या है इनके लिए। Page of cups, we have two of wands, यहाँ पे है नाइट ऑफ कप्स। वाओ, दो कप्स के कार्ड आए हैं। तो आपके जो पर्सन है वो वाटर साइन भी हो सकते हैं, बट हम साइन पे इतना नहीं जाएंगे। आजकल ज़ोडिक साइन के बारे में मैं कम बात करती हूँ because बहुत सारे लोग जो हैं वो सिर्फ साइन ही देखते हैं, बाकी चीज़ों पर गौर नहीं करते हैं। उसके बाद हमारे पास है king of wands. Please universe इनके पर्सन की फीलिंग्स क्या हैं इनको लेके। इस कनेक्शन में मुझे बहुत ज़्यादा अट्रैक्शन दिख रही है जो मुझे कार्ड्स बता रहे हैं। ये पर्सन जो है आपको काफ़ी पसंद करते हैं, आपको लाइक करते हैं। ये पर्सन, हो सकता है इस पर्सन ने ये चीज़ आपको बताई भी हो, कही भी हो, एक्सप्रेस भी करी हो। हो सकता है पर्सन किसी और सिटी में रहते हो, कहीं और रहते हैं, दूर रहते हैं पर्सन, इस चीज़ की भी पॉसिबिलिटी कार्ड जो है वो बताते हैं। उसके अलावा हो सकता है अगेन पता है सबको पेंडेमिक चल रहा है तो मिल नहीं पा रहे हैं लोग एक इस वजह से, तो हो सकता है कि कुछ दूरियां हैं यहाँ पे, या फिर लॉन्ग डिस्टेंस की वजह से ही इस कनेक्शन में जो है रिलेशनशिप में दूरियां हैं।
We have the Ace of Wands. So Ace of Wands बात करता है कि अभी इस कनेक्शन में कुछ भी न्यू बिगनिंग्स नहीं आ पा रही है। ये जो पर्सन है ये डेफिनेटली आपको काफ़ी पसंद करते हैं, लाइक करते हैं। इस पर्सन को लगता है कि वो आपके साथ एक रोमांटिक कनेक्शन चाहते हैं। काफ़ी अच्छी लगती है इस पर्सन को आपकी एनर्जी, अगेन काफ़ी अट्रैक्शन है इस पर्सन को आपसे, जो कार्ड्स बता रहे हैं। <clears throat> Sorry, ये कार्ड्स मैं थोड़ा सा इधर कर रही हूँ सो that मैं बाकी के कार्ड्स निकालूँ तो रखने में दिक्कत ना हो। मुझे इस कार्ड्स में सेक्सुअल एनर्जी भी दिख रही है कि सेक्सुअली अट्रैक्टेड है ये पर्सन आपकी तरफ। बातचीत आप लोगों की होती है जो कार्ड्स मुझे बता रहे हैं, because we have the page of cups. जिन लोगों की बातचीत नहीं होती है so I would suggest you कि आप कोई और रीडिंग चूज़ कर सकते हैं, because यहाँ पे दिख रहा है नॉर्मल बातचीत होती है, बहुत ज़्यादा नहीं होती है बट हाँ नॉर्मल बातचीत यहाँ पे होती है। ऑन एंड ऑफ कनेक्शन चलता है, ऑन एंड ऑफ बात चलती है। चलिए देखते हैं और कार्ड्स निकाल के कि ये पर्सन और क्या फील करते हैं आपके लिए। प्लीज़ यूनिवर्स, इनके पर्सन क्या फील करते हैं। 8 of Swords, 9 of Cups reverse में। तो मैं कार्ड्स ऐसे घुमा रही हूँ because लोगों को लगता है कि मैं फिर रिवर्स ज़्यादा निकाल रही हूँ। <laughs> 5 ऑफ कप्स एंड यहाँ पे आया है हाइरोफेंट। ओके, अगेन ये जो पर्सन है मुझे ऐसा लगता है कि आप दोनों का कनेक्शन अभी बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग नहीं बना है। कुछ लोगों के लिए मुझे ये न्यू कनेक्शन लगता है, कुछ लोगों के लिए मुझे लगता है सिर्फ 6-7 महीने हुए हैं, बहुत ज़्यादा टाइम नहीं हुआ है रिलेशनशिप को। आप लोग हो सकता है इस पर्सन से अरेंज मैरिज के थ्रू भी मिले हैं, या आप लोगों का रिश्ता पक्का हो गया है, या आपके फियांसे हैं, या ये भी हो सकता है कि पर्सन आपके हस्बैंड या वाइफ है जिनसे आपकी नई नई शादी जो है वो हुई है। तो कार्ड्स जो है वो बहुत स्ट्रांगली बताते हैं कि पर्सन अभी बहुत ज़्यादा सेटिस्फाइड नहीं है, इमोशनली बहुत ज़्यादा खुश नहीं है इस कनेक्शन में, लेकिन फिर भी वो चीज़ों को आगे ले जाना चाहते हैं, क्योंकि हो सकता है आप लोगों की बनती बहुत हो, कंपेटेबिलिटी हो, बहुत सारी आपकी थिंकिंग जो है एक दूसरे की काफ़ी मैच करती है। एंड यहाँ पे देखिए डेविल का कार्ड आया, जैसे मैंने आपको बोला था सेक्सुअल अट्रैक्शन बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। मुझे कार्ड्स शुरू में ही शफल करते टाइम ही लगा था। तो अगेन आपका कैजुअल रिलेशनशिप भी हो सकता है इस पर्सन के साथ, या आप दोनों को एक दूसरे से बहुत ज़्यादा अट्रैक्शन है जो आपको समझ नहीं आता कि इतनी अट्रैक्शन क्यों है। कुछ लोगों को ये रिलेशनशिप ट्विन फ्लेम लगता है, but friends this is not a twin flame relationship. अगर बाकी की चीज़ें सिचुएशन आपसे मैच करती हैं तो ये ट्विन फ्लेम रिलेशनशिप नहीं है। इस कनेक्शन में अट्रैक्शन बहुत ज़्यादा है, अगेन सेम चीज़, बट इमोशनली एक वो डीप होता है ना कि सोलमेट वाला कनेक्शन, वो मुझे अभी नहीं फील हो रहा है यहाँ पे। अभी हम सिर्फ फीलिंग्स के बारे में बात करें, ये पर्सन जो है थोड़ा सा नेगेटिव भी है। अगर सोचें हम कि फील क्या करते हैं आपके लिए, तो थोड़ा सा इस पर्सन की एक थोड़ी सी नेगेटिविटी भी है। हो सकता है पर्सन जो है पहले इनके पास्ट के रिलेशनशिप बहुत ज़्यादा अच्छे नहीं रहे हैं इस पर्सन के, तो ये बहुत ज़्यादा इस कनेक्शन में अभी इन्वेस्ट नहीं करना चाहता अपना टाइम, या बहुत ज़्यादा स्टेबल कनेक्शन अभी लाइफ में कोई चाहते नहीं है ये पर्सन अपने पास्ट की वजह से। अभी ये सिर्फ अपने प्रेजेंट पे फोकस करना चाहते हैं, प्रेजेंट पे ध्यान देना चाहते हैं, बहुत ज़्यादा फ्यूचर का स्ट्रेस या टेंशन नहीं लेना चाहते हैं।
We have the page of wands. So definitely ये पर्सन आगे बढ़ना चाहते हैं आपकी तरफ, आपसे बातचीत करना चाहते हैं, जो कार्ड्स मुझे बता रहे हैं। और यहाँ पे एक और एक स्ट्रॉन्ग चीज़ आ रही है फ्रेंड्स, जो थोड़ी सी डिफरेंट है, बट मैं आपको बताना चाहूँगी। ये जो भी पर्सन है जिसके बारे में भी आप ये कार्ड्स देख रहे हैं, ये साल जो है इस पर्सन के लिए बहुत ज़्यादा अच्छा नहीं है। मे बी हो सकता है इस पर्सन का ईगो बहुत हर्ट हो रहा हो इस साल, या जो जैसे चीज़ें चाहते हैं वो चीज़ें उनके हिसाब से हो नहीं रही है, या बिजनेस में कुछ प्रॉब्लम्स आ रही हैं, ये चीज़ें भी पॉसिबल हो सकती हैं। इस पर्सन को थोड़ा सा हो सकता है कि इस पर्सन की लाइफ बहुत अच्छी नहीं, बहुत स्मूथ नहीं चल रही है। मैं ये तो नहीं कहूँगी अच्छी नहीं चल रही है, बहुत स्मूथ नहीं चल रही है इस पर्सन की लाइफ अभी। सो कहीं ना कहीं ये जो साल है इस पर्सन को काफ़ी ज़्यादा अफेक्ट कर रहा है। इस साल की जो एनर्जी है, ये पर्सन जो है वो थोड़ी सी ईगोस्टिक भी है, तो हो सकता है कि आपसे बहुत ज़्यादा अपनी फीलिंग्स शेयर तो करते हो, बट जो डीप फीलिंग्स होती है ना वो नहीं बताते हो। अंदर जो डीप चीज़ें होती हैं बहुत ज़्यादा हो सकता है ये अपने बारे में भी नहीं आपको बताते हो, ऊपर ऊपर की बातें बताते हो। जब आप बहुत ज़्यादा कुछ पूछते हो तो चीज़ों को इग्नोर कर देते हैं या फिर कुछ और बात बना देते हैं। तो इस तरीके की यहाँ पे एनर्जी आ रही है कि पर्सन ऐसे करते हैं आपके साथ। तो चलिए फ्रेंड्स देखते हैं कि यूनिवर्स आपको एडवाइस क्या देना चाहते हैं इस कनेक्शन को लेके। तो ये मैंने न्यू कार्ड्स मंगाए हैं, यहाँ पे कृष्णा लिखा है फ्रेंड्स, तो मैं ये गाइड बुक में से आपको पढ़ के बताती हूँ। ये कार्ड जो है फ्रेंड्स, ये आप लोगों से कहता है कि आप डिवाइन में, आप भगवान में विश्वास रखिए। ये कार्ड जो है लव एंड कंपैशन के बारे में बात करता है कि ये जो भी पर्सन है उनको लेके आप अपने दिल में कंपैशन रखें। हो सकता है कि आपके ये एक्स भी हो सकते हैं जिन्होंने आपके साथ कुछ गलत किया है, कुछ ठीक नहीं किया है, या कोई भी पर्सन हो सकता है जिन्होंने आपको किसी न किसी तरीके से हर्ट भी किया हो सकता है। तो यूनिवर्स जो है आपसे ये कहना चाहते हैं कि इस पर्सन को लेके कंपैशन रखिए, मतलब अपने दिल में एक प्यार रखिए। प्यार का मतलब सिर्फ यही नहीं होता कि आप एक रोमांटिक कनेक्शन ही रखिए, मतलब कि आप इस पर्सन के बारे में अच्छा सोचिए, बहुत ख़राब मत सोचिए, क्योंकि हो सकता है कि इन्होंने जो कुछ भी किया हो वो उनकी अपनी सिचुएशन रही हो, लाइफ में कुछ ऐसी उन्होंने चीज़ें देखी हो जिस वजह से उन्होंने ऐसे बिहेव किया है। ये कार्ड ये भी बात करता है कि आप लव में विश्वास रखिए, लव में ट्रस्ट करिए, क्योंकि यूनिवर्स जो है वो आपको कहीं ना कहीं इस कनेक्शन के थ्रू लव करना सिखा रही है। बहुत ही स्वीट मैसेज है ये आप लोगों के लिए कि ये कनेक्शन कैसा भी है, छोटा है, बहुत टाइम नहीं रुके या बहुत लंबा हो, जो भी है ये कनेक्शन, यूनिवर्स आपको इस कनेक्शन के थ्रू लव सिखा रही है। ये इस कनेक्शन के थ्रू आपको ये भी सिखा रही है कि आप कितने इंपॉर्टेंट हो, आप में कितनी अच्छी क्वालिटीज़ हैं, आपकी क्या स्ट्रेंथ है जिन पे आपने कभी शायद गौर नहीं किया है, बट शायद इस पर्सन के आने से आपने अपने बारे में बहुत कुछ चीज़ें जो है वो रियलाइज़ की हैं। जो कार्ड मुझे देख के यहाँ पे लग रहा है एक बहुत ही काम और एक सूदिंग सी एनर्जी मुझे आ रही है यहाँ पे। सो बहुत सॉफ्ट सी एनर्जी है, सूदिंग सी। हो सकता है आपकी स्पिरिट गाइड हो आपके इर्द गिर्द जिनकी ऐसी ही कोई एनर्जी है। बहुत ही अच्छा फील हो रहा है मुझे कार्ड पढ़ के।
सो अगेन फ्रेंड्स, अगर आप डिटेल में जानना चाहते हैं अबाउट this person कि आपका इस पर्सन के साथ फ्यूचर क्या है और इस पर्सन की इंटेंशंस क्या है, तो आप मुझे मेरे व्हाट्सएप नंबर पे मैसेज करके पर्सनल पेड रीडिंग करा सकते हैं। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा और कमेंट सेक्शन बॉक्स के थ्रू ज़रूर बताइएगा अगर ये आपसे मैच करता है तो। Thank you so much.